Welcome to only IAS स्वागत है आप सभी लोगों का एडिटोरियल डिस्कशन में। आज 6 जुलाई 2022 है तो आइए देख लेते हैं ऐसे कौन से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं जो आज हमें कवर करने हैं। कल से ये सेशन सुमित सर कंटिन्यू करेंगे, आज का सेशन मैं आपके साथ कंटिन्यू करता हूँ। तो चलिए सबसे पहले देख लेते हैं इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स। आज हमें तीन इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स डिस्कस करने हैं। पहला जो इंपॉर्टेंट आर्टिकल है that is about India's aviation sector. Writer ये बताते हैं कि इंडिया के एविएशन सेक्टर में अभी क्या-क्या खामियां हैं, उन्हें कैसे दूर किया जा सकता है। थोड़ा सा हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव भी लिया गया है जिसके इंट्रोडक्शन को आप अपने ऐसे के इंट्रोडक्शन के तौर पे भी इस्तेमाल कर सकते हैं अगर आपको ज़रूरत पड़े तो। दूसरा आर्टिकल इंडिया श्रीलंका रिलेशंस के बारे में है। राइटर का ये कहना है कि भारत को श्रीलंका की मदद कुछ इस तरीके से करनी चाहिए जो श्रीलंका की इकोनॉमी को एक तरीके से स्टेबलाइज कर दे और वो उनके लिए डिग्निफाइड भी हो। अब इनके जो ओपिनियन है, जो सजेशंस हैं, वो हैं तो बहुत अच्छे, लेकिन थोड़े से अनरियलिस्टिक लगते हैं। अगर हम उन्हें इंप्लीमेंट कर दें तो ये बिल्कुल वैसे ही होगा जैसे इंडिया श्रीलंका की इकोनॉमी को संभाल रहा है। बट फिर भी हम इस पूरे आर्टिकल का एनालिसिस करेंगे। जो तीसरा आर्टिकल है वो ट्यूबरकुलोसिस को कंट्रोल करने के बारे में है। ये आर्टिकल बहुत ही वेल रिटर्न है, बहुत ही प्रॉपर कैटेगराइज किया गया है जो प्रॉब्लम्स हैं और उसका जो सॉल्यूशन है उसे बहुत अच्छी तरीके से लिखा गया है। ये आर्टिकल पढ़ के आपको बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं। जो हमारा पहला आर्टिकल है वो इंडियन एविएशन नीड्स के बारे में है। जैसा कि हम चर्चा कर रहे थे, आप इसे जीएस पेपर थ्री के इस टॉपिक से कनेक्ट कर सकते हैं। देखिए, पॉलिसी मेकर्स को इस बात को रिकॉग्नाइज करना होगा कि जो अनटैप्ड पोटेंशियल है हमारे एविएशन सेक्टर में, हम उसे कैसे कैटर कर सकते हैं। थोड़ी सी कहानी पिछले ज़माने की यहाँ पे सुनाई गई है कि लगभग चार दशक पहले इंडिया के पास दो टेलीविज़न चैनल हुआ करते थे, एक दूरदर्शन वन और दूसरा Doordarshan two. D D one, D D two आप सभी लोगों को याद ही होगा, आप सभी लोगों ने देखा होगा अपने अपने टाइम में। जो चैनल वन था उस पर अगर इंदिरा गांधी जी का प्रोग्राम आ रहा है और आप उससे बोर हो गए तो आप चैनल स्विच कर लीजिए, आप दूरदर्शन टू पे चले जाइए, जहां पर संजय गांधी जी का प्रोग्राम आ रहा होता था, जो कि इंदिरा गांधी जी के दूसरे बेटे थे और बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉलिटिशियन भी थे, उस समय काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण थे। इस लाइन से राइटर क्या कहना चाहते हैं? राइटर ये कहना चाहते हैं कि उस समय हमारे पास बहुत चॉइसेस नहीं थी, दो चैनल्स थे, हो सकता है कि आपको दोनों पे कुछ ऐसी चीज़ देखने को मिले जिसमें आप इंटरेस्टेड ना हो। यहाँ पर देखिए, दो कार कंपनीज हुआ करती थी उस समय, एक एम्बेसडर मैन्युफैक्चर किया करती थी और दूसरी फिएट प्रीमियर पद्मिनी। दो मोटरसाइकिल कंपनीज हुआ करती थी और दो स्कूटर्स की। मोटरसाइकिल कंपनीज में एक एनफील्ड इंडिया बनाती थी और दूसरी आइडिया जावा बाइक्स। स्कूटर्स में एक बजाज और दूसरा लैम्ब्रेटा स्कूटर्स। तो बहुत ही लिमिटेड कंपनीज थी हर एक फील्ड में और बहुत ही लिमिटेड चॉइसेस थी।
एक टेलीफोन कंपनी होती थी और दो एयरलाइंस। दो एयरलाइंस में एक एयर इंडिया और दूसरी इंडियन एयरलाइंस और कुछ पब्लिक सेक्टर के एयरपोर्ट्स जो अच्छे से परफॉर्म भी नहीं कर पाते थे। कुल मिला के आप देख रहे हैं कि हर एक सेक्टर में हमारे पास कुछ लिमिटेड कंपनीज होती थी जो वर्क करती थी। इन that case choices की कमी थी। इन बिटवीन इंडिया ने एक इकोनॉमिक क्राइसिस फेस किया और इन बिटवीन अच्छी बात ये रही कि हमारे पास उस समय पीवी नरसिम्हा राव जी थे जिनकी मदद की जा रही थी मनमोहन सिंह जी के द्वारा। दोनों लोगों की जो फार साइटेड विजन था जो उससे जो वो रिफॉर्म लेकर आए उसने इंडिया की इकोनॉमी को स्टेबलाइज किया। उसके बाद उन रिफॉर्म्स को राजीव गांधी जी के समय से लेकर अटल बिहारी वाजपेयी जी के समय के बीच में हमने इवॉल्व होते हुए देखा। राजीव गांधी जी के समय में रिफॉर्म्स की शुरुआत की गई, हालाँकि इकोनॉमी स्टेबलाइज नहीं हो पाई और इन बिटवीन हमें इकोनॉमिक क्राइसिस फेस करना पड़ा, उसे रिवाइव किया गया और उसके बाद जो भी सरकारें आई इंक्लूडिंग अटल बिहारी वाजपेयी जी, उन्होंने उन रिफॉर्म्स को कैरी फॉरवर्ड किया। इंडिया के पास आज वर्तमान में 500 से ज्यादा टेलीविजन चैनल्स हैं, 20 से ज्यादा ऑटोमोबाइल कंपनीज हैं जो वर्क कर रही हैं, 15 टू व्हीलर मैन्युफैक्चरर्स हैं और सेलफोन के सेक्टर में बहुत सारी कंपनीज हैं जो काम कर रही हैं। एक रिवोल्यूशन जैसा देखने को मिला है। हालाँकि अब हमें लग रहा है कि इंडिया का जो टेलीकॉम सेक्टर है उसमें डुओपोली आ सकती है, जहाँ पर एयरटेल और जियो डोमिनेट कर जाएँगे और नंबर ऑफ फार्मास्यूटिकल कंपनीज हैं। मतलब उन रिफॉर्म्स के बाद जिन्हें कैरी आउट किया गया by the various governments, India की इकोनॉमी में बहुत सारी कंपनीज ने एंट्री की और बहुत सारी चॉइसेस आपके सामने आ गई। वैक्सीन के प्रोडक्शन में तो इंडिया वर्ल्ड लीडर है। सॉफ्टवेयर और फाइनेंशियल सर्विसेज को प्रोवाइड करवाने में भी हम बहुत ज़्यादा आगे हैं। भारत जाना जाता है दुनिया में ऐसे इनोवेशंस के लिए जो बहुत ही लो कॉस्ट होते हैं, बहुत कम पैसे में हम बढ़िया इनोवेशन कर लेते हैं। लेकिन यहाँ पर ये सारी स्टोरी हमें एयरलाइन कंपनीज के फील्ड में देखने को नहीं मिलती। एयरलाइन कंपनीज इंडिया की लगातार स्ट्रगल कर रही हैं। देखिए ये कैसे इंट्रोड्यूस किया, इस प्रकार का इंट्रोडक्शन आप अपने ऐसे वगैरह में भी लिख सकते हैं। आपने पुराने समय की बात बताई और फिर नमे जो अभी नया समय है इससे उसे कंपेयर कर दिया, you will get an idea कि क्या चेंजेस आ गए, और फिर आप आते हैं कि कहां पर चेंजेस नहीं आए। 1991 में एविएशन सेक्टर में भी रिफॉर्म्स ओपन किए गए, लाइसेंस राज खत्म किया गया, मोनोपोली खत्म की गई इंडियन एयरलाइंस और एयर इंडिया की, जिसने इस पूरे सेक्टर में बदलाव तो एक पोर्ट्रे किया।
कई सारी प्राइवेट सेक्टर की एयरलाइंस ने एंट्री की, लेकिन उनमें से केवल दो ही सर्वाइव कर पाई। एक थी जेट एयरवेज और दूसरी थी सहारा। धीमे धीमे कार्टेलाइजेशन स्टार्ट हो गया। कार्टेलाइजेशन में होता क्या है कि कुछ एंटिटीज या कुछ इंडस्ट्रीज आपस में इकट्ठा हो जाती हैं और वो मिल के प्राइसेस डिसाइड करती हैं। क्योंकि उन्हें चैलेंज करने वाला कोई नहीं होता, वो कुछ नंबर में होते हैं तो वो अपने हिसाब से पूरे मार्केट को चैनलाइज कर लेते हैं। लेकिन उसके बाद हम देखते हैं कि 2003 में फिर से बदलाव लाए गए। कोशिश ये की गई कि जो एयरलाइंस हैं उसे लो कॉस्ट बनाया जाए और बैरियर्स को ओवरकम करने की कोशिश की जाए। इसके बाद डिमांड में एक बढ़त देखी गई और एक आम आदमी ने भी उड़ान भरने की सोचना शुरू कर दिया कि अब हम भी एयरवेज का इस्तेमाल कर सकते हैं एक जगह से दूसरी जगह जाने में। हर सेक्टर में धीमे धीमे रिफॉर्म्स होते गए, सब कुछ बढ़िया गया, लेकिन इंडिया का जो एविएशन सेक्टर है वो उतनी अच्छी तरीके से उन रिफॉर्म्स को कैटर नहीं कर पाया जैसे कि बाकी सेक्टर्स कर पाए। And that is the reason कि ये the sick man of India बन गया, इंडिया का एविएशन सेक्टर। जो एविएशन सेक्टर में ग्रोथ रही वो कई सारी चीजों से प्रभावित रही, जैसे बहुत ज्यादा रेगुलेशंस का लगाया जाना, एंट्री बैरियर्स का टफ होना, नए एंट्रेंट्स पैसे होने के बावजूद एविएशन सेक्टर में घुस नहीं पा रहे, फ्यूल के प्राइसेस बहुत ज्यादा हैं, सरकार बहुत सारे टैक्सेस लगा देती है जिससे कि एविएशन कॉस्ट बढ़ जाती है और कंपनीज को भी नुकसान होता है। इनएफिशिएंट पब्लिक सेक्टर एयरपोर्ट्स हैं जो बहुत इफिशिएंट नहीं है, अच्छी सर्विसेज नहीं दे पा रहे हैं। धीमे धीमे यहां पर देखिए एक मोनोपोली है एयरपोर्ट्स की, जहां पे पब्लिक सेक्टर के एयरपोर्ट्स मेजरली रन करते हैं। वो एक्सटॉर्शनिस्ट हैं, मतलब कि वो जितने चाहें पैसे चार्ज कर सकते हैं एयरलाइन कंपनी से, क्योंकि रोबस्ट कंपटीशन तो है नहीं। Long term visionary strategic policy भी नहीं है सरकार के पास कि आखिर हम एविएशन सेक्टर को ले कहां जाना चाहते हैं, इसके बारे में भी हमें कुछ खास आइडिया नहीं। अब यहां पर देखिए, ये तो हमने देख समझा कि इंडिया का जो एविएशन सेक्टर है वो क्या प्रॉब्लम फेस कर रहा है। कुछ डेटा समझिए, यहां पर कुछ डेटा फैक्ट्स आपको मिलेंगे तो आप कंपेयर कर पाएंगे कि इंडिया का एविएशन सेक्टर कहां लैक कर रहा है। नंबर ऑफ इंडियंस जो एयर टिकट खरीदते हैं एक साल में और उड़ान भरते हैं, उनकी संख्या 140 मिलियन है। ये फिगर 2019 का है। उसके बाद कोविड आया, ट्रेवल बैन्स लगे, डेटा बहुत नीचे चला गया। 2019 का डेटा लेके हम बात कर रहे हैं, बिफोर कोविड का डेटा। अब एक बात आप और समझिए, ये 140 मिलियन जो टिकट खरीदे जा रहे हैं, ये 140 मिलियन लोगों के द्वारा नहीं है, ये गिनती के 35 टू 40 मिलियन लोग हैं जो फ्रिक्वेंट फ्लायर्स हैं, जो बार-बार टिकट्स खरीदते हैं और एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं। इस लिहाज से आप देखें तो इंडिया की केवल 4% पॉपुलेशन ऐसी है जो एयर ट्रेवल अफोर्ड कर सकती है। और इस लिहाज से अगर आप इंडिया को कंपेयर करेंगे जहां की पूरी पॉपुलेशन का केवल 4% एयरवेज का इस्तेमाल कर रहा है, तो इंडिया को आप कुछ गरीब अफ्रीकन कंट्रीज की श्रेणी में डाल सकते हैं, जहां पे एयर टिकट्स पे पर कैपिटा कंजम्पशन बहुत ही ज्यादा कम है।
इसके कंपैरिजन में अगर आप बाकी देशों को देखें, जैसे कि ब्राजील, मलेशिया, इंडोनेशिया, चाइना, वो इस मामले में हमसे बहुत ज़्यादा आगे हैं। बहुत ज़्यादा आगे है का क्या मतलब होता है, कितना आगे हैं, पता तो चलना चाहिए। चलिए ये भी पता कर लेते हैं, एग्जाम्पल लेंगे तो समझ में आएगा। आयरलैंड बहुत बड़ी इकॉनमी नहीं है, बहुत ज़्यादा उनकी पॉपुलेशन नहीं है, लेकिन वहां पर 28 मिलियन डोमेस्टिक एयर पैसेंजर्स हैं या फिर इतने टिकट्स खरीदे जाते हैं, जबकि वहां की पॉपुलेशन महज 5 मिलियन है। मतलब 5 मिलियन की पॉपुलेशन पर 28 मिलियन टिकट खरीदे जा रहे हैं। यूरोप की बात करते हैं, यूरोप की जो टोटल पॉपुलेशन होगी that is about 447 million, और इसके कंपैरिजन में टिकट्स खरीदे जाते हैं 1146 million, more than double, approximately 2.5 times. और यहां पर तो लगभग 6 टाइम्स ज्यादा टिकट्स खरीदे जा रहे हैं। यूएस की बात करते हैं, जहां की पॉपुलेशन 325 मिलियन है, 325 मिलियन, और वहां जो पैसेंजर्स हैं वो 927 मिलियंस हैं, मतलब कि लगभग दोगुने टिकट खरीदे जा रहे हैं। अब आइए डेवलप्ड कंट्रीज को छोड़ देते हैं, वहां तो ऑब्वियस सी बात है कि ज्यादा पर कैपिटा इनकम है, लोग ज्यादा एयर ट्रेवल्स पे खर्च कर लेते हैं। ब्राजील की बात करते हैं, 119 मिलियन जो पैसेंजर या पॉपुलेशन है वो टिकट्स खरीद रही है 215 मिलियन पे, मतलब लगभग आधी आबादी या जितनी पॉपुलेशन है उसके आधे टिकट्स तो जाते हैं एयरवेज के। 63 मिलियन टिकट्स मलेशिया में लिए जाते हैं 33 मिलियन की पॉपुलेशन पे, वही डबल। इंडोनेशिया में 116 मिलियन पैसेंजर्स 280 मिलियन पॉपुलेशन पे, हाफ जो हम बात कर रहे थे, हाफ हाफ चल रहा है अभी। चाइना में 1.4 बिलियन पीपल हैं, लोग हैं, और 660 मिलियन टिकट्स वहां बिक जाते हैं, हाफ, 1000 मिलियन पे 1 बिलियन हो जाएगा। ये कंपैरिजन आप देख रहे हैं, डेवलप्ड कंट्रीज में वो 2 गुना, 3 गुना, 5 गुना है, और जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं वहां पर भी ये कम से कम आधा तो है। भारत पे आइए, 1.25 बिलियन पॉपुलेशन और 140 मिलियन डोमेस्टिक टिकट्स। मैंने आपको बताया 1000 मिलियन होगा तब जाके 1 बिलियन होगा, यहां पे 1.25 बिलियन है, मतलब हम बहुत नीचे हैं अभी अगर आप कंपैरिजन कर रहे हैं तो एयरवेज में जो लोगों का एक्सपेंडिचर है उसको लेकर। लेकिन ये बात है, अलग-अलग समय पर कई सारे एंटरप्रेन्योर्स ने एंट्री की है हमारे एविएशन सेक्टर में, चाहे जितनी ही मोनोपोली क्यों ना हो, डुओपोली हो, लेकिन नए एंटरप्रेन्योर्स आते हैं, वो स्टेटस को को तोड़ देते हैं, कार्टल्स को स्मैश कर देते हैं और एक नया मार्केट अपने लिए क्रिएट करते हैं। एग्जाम्पल्स में आते हैं बिल गेट्स, स्टीव जॉब्स और इंडिया के एन आर नारायण, नारायण मूर्ति जी, जिन्होंने इन्फोसिस को फाउंड किया अपने कुछ प्रोफेशनल्स के साथ मिलके महज दस हजार के इन्वेस्टमेंट पे, और आज एक बहुत बड़ी कंपनी है इन्फोसिस।
कई सारे एग्जाम्पल्स और लेटेस्ट में जाएँ तो बायजूस और पेटीएम के तौर पे देखे जा सकते हैं। नरेश गोयल, जो कि बहुत ही हम्बल ट्रेवल एजेंट रहे थे, उन्होंने world class airline Jet Airways Airways बना दी। ये कहा जाता है कि कैपिटल अपने एंटरप्रेन्योर को ढूंढ लेती है कि उनके पास बढ़िया आइडिया है तो बिल्कुल वैसे ही जैसे कि एक नदी समंदर को ढूंढ लेती है ज़मीन को काटते हुए। अगर अच्छे आइडियाज़ हैं तो एंटरप्रेन्योर्स उभरते हैं। स्टार्टअप इंडिया एक अच्छा इनिशिएटिव रहा, जिसके माध्यम से इसने एक ड्राइविंग फोर्स की तरह काम किया हाईटेक कंपनीज़ के इवोल्यूशन को और कई सारे सेक्टर्स में, बिजनेसेस में जो कन्वेंशनली रन कर रहे थे उसमें इंटरवेंशन किया। लेकिन ये इंटरवेंशन अन्य एरियाज़ में भी ज़रूरी है, इंक्लूडिंग एविएशन सेक्टर। सरकार ने उड़ान उड़े देश का आम नागरिक एक प्रोग्राम इनिशिएटिव लॉन्च किया, लेकिन इससे बहुत रीजनल कनेक्टिविटी आई नहीं है, क्योंकि अभी भी कई तरीके के बैरियर्स फेस करने पड़ते हैं। जो पैसेंजर एयरलाइंस है और कार्गो एयरलाइंस है, वो ज्योग्राफी को ब्रीच करते हैं, लोगों को और अच्छे से कनेक्ट करते हैं, वो इन्वेस्टमेंट लेकर आते हैं, लोगों को मार्केट की एक्सेस देते हैं और सबसे इंपॉर्टेंट टूरिज्म को बूस्ट करते हैं। और one of the largest employment generator भी है अनऑर्गेनाइज सेक्टर में ये एविएशन सेक्टर। कार्गो की बात करते हैं, यहाँ तो एक इंडिविजुअल के ट्रेवल की बात चल रही थी। कार्गो ट्रेवलिंग में भी इंडिया की स्थिति कुछ खास अच्छी नहीं है। हांगकांग का एयरपोर्ट उतने कार्गो हैंडल करता है जितने कि इंडिया के 100 एयरपोर्ट मिलके करते हैं। जो एयर कार्गो है वो रोड, रेल और इंफ्रास्ट्रक्चर अगर बढ़िया हो पोर्ट का तो इकोनॉमी को एक बूस्ट दे देता है। उसकी स्थिति भारत में तो अच्छी नहीं है। ये बहुत ही क्रिटिकल है कि हम एविएशन सेक्टर में रिफॉर्म लेकर आए। ये air cargo, export, aviation, fuel के taxes, maintenance, repair and overhaul जिसे शॉर्ट में एमआरओ कहा जाता है, इन सब सेक्टर में होना चाहिए, जिसकी स्थिति भारत में अच्छी तो बिल्कुल नहीं है। चलिए, शिकायतें बहुत हो गई, अब करें क्या? जो भी है सो है, अब क्या करें, वे फॉरवर्ड क्या है? हमें टैक्सेस को जुडिशियस बनाना होगा, कस्टम ड्यूटीज को जुडिशियस बनाना होगा और बाकी ड्यूटीज को भी। जो टॉर्चरस रूल्स हैं उनमें कमी लानी होगी, रिपेयर जो रिपेयर और ओवरहॉल है उसे फैसिलिटेट करना होगा। एयरलाइंस अपनी एयरलाइन जो भी एयरप्लेन्स हैं उनको भेजते हैं दूसरे देशों में रिपेयर के लिए, एमआरओ के लिए, maintenance, repair and operating supplies के लिए, दुबई, सिंगापुर, जर्मनी जैसे देशों में। और वहाँ पे वो लोग इंडियन टेक्नीशियंस को हायर करके काम करवा रहे हैं। कितनी आयरनी है। यहीं पर वो काम क्यों नहीं हो पाता? यहाँ ऐसा इंफ्रा क्यों नहीं? चार्टर बिजनेस भारत में बहुत अच्छी स्थिति में नहीं है, बहुत लंबे समय से स्टैग्नेंट पड़ा हुआ है, जबकि बाकी देशों में ये बहुत फ्लरिश कर रहा है। इंडिया की एयरक्राफ्ट एक्ट ऑफ 1934 और एयरक्राफ्ट रूल्स 1937 बहुत पुराने कानून हैं। हालाँकि इन लॉज में बहुत सारे मॉडिफिकेशंस तो जरूर किए गए हैं, लेकिन फिर भी ये जो मॉडर्न नीड है एरोस्पोस एरोस्पेस की, जो मॉडर्न टेक्नोलॉजीज इवॉल्व हुई हैं, उनके हिसाब से सभी नीड्स को फुलफिल तो नहीं करता। इसमें भी रिफॉर्म की जरूरत है।
फर्दर जो इंडिया की स्टैचुरी रेगुलेटरी अथॉरिटी है, देखिए रेगुलेटरी अथॉरिटी को किसी भी देश में पसंद नहीं किया जाता, ये सच्चाई है। लेकिन भारत में जो रेगुलेटरी अथॉरिटी है, directorate general of civil aviation, उन्हें मॉडर्नाइजेशन की जरूरत है, वेल स्टाफ्ड हो, वो मोटिवेटेड हो, इंसेंटिवाइज्ड हो। राइटर ये भी कहते हैं कि उसका हेड कोई एविएशन स्पेशलिस्ट होना चाहिए, ना कि कोई ias ऑफिसर। तो ये सजेशंस देते हैं कि इन सभी जगहों पे हमें रिफॉर्म्स करने होंगे। इन्होंने पॉइंटर्स बता दिए हैं। इन सब के बावजूद हमें इस चीज़ को रिकॉग्नाइज करना होगा कि हर जगह पे एक सिल्वर लाइनिंग होती है, आप हर जगह अच्छे नहीं हो सकते, लेकिन भारत के पास एक बहुत बड़ा मार्केट है, बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है और ये हमें होप देता है। पॉलिसी मेकर्स को चाहिए कि वो एक सवाल पर फोकस करें, वो ये है कि हमें एक आम इंसान को कैसे हवा में ले जाना है, उसे कैसे अफोर्डेबल एयरवेज के टिकट्स देने हैं, तभी जाके जो ये 4% का आंकड़ा है हम इसे अगले दो दशकों में 50% लेके जाएँगे, जो कि बाकी देशों में ऑलरेडी है। और इसका जो जवाब होगा वही हमारे एविएशन सेक्टर में रिफॉर्म्स के रोड मैप को तैयार करेगा जो हम चाहते हैं। तो ये पूरा आर्टिकल रहा हमारा। हमारा जो नेक्स्ट आर्टिकल है वो श्रीलंका के बारे में है। श्रीलंका एक इकोनॉमिक क्राइसिस फेस कर रहा है, इसके बारे में आप सभी लोगों को अभी तक जानकारी हो ही गई होगी। जो श्रीलंका का इकोनॉमिक क्राइसिस है उससे वहां की इनकम लेवल गिर गई है, फूड की अवेलेबिलिटी और अफोर्डेबिलिटी दोनों प्रभावित हुई है, खाना अवेलेबल नहीं है, महंगा मिल रहा है, इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा है, लोग फूड सिक्योरिटी, फूड इनसिक्योरिटी के रिस्क को फेस कर रहे हैं। इसका सबसे ज़्यादा नुकसान वहाँ के वल्नरेबल हाउस होल्ड पर होगा। ऐसा हाउस होल्ड जिसे कोई लेडी हेड करती है, कोई दिव्यांगजन है या जो पॉवर्टी लाइन के बहुत नीचे हैं, ऐसे हाउस होल्ड सबसे ज़्यादा प्रभावित होंगे श्रीलंका में। जो लोअर इनकम ग्रुप्स हैं, जो वॉर अफेक्टेड फैमिलीज हैं नॉर्थ और ईस्टर्न रीजन की, उनके पास कुछ खास कैश रिजर्व्स नहीं है, रिसोर्सेज की बहुत कम एक्सेस है, ले दे के थोड़ी बहुत ज़मीन है जिससे वो अपना खर्चा चला रहे हैं। प्रॉब्लम और भी ज़्यादा एक्यूट है वुमेन हेडेड हाउस होल्ड में, पीपल विद डिसेबिलिटीज़ के लिए, जो कॉम्बिटेंट्स हैं पहले लड़े हुए थे उनके लिए, वर्किंग क्लास के लिए, मार्जिनलाइज्ड कास्ट ग्रुप के लिए, प्लांटेशन वर्कर्स के लिए। उन्होंने पास्ट में बहुत सारे हिस्टोरिकल इनजस्टिसेस फेस किए हुए हैं और अब वो एक बार फिर से वल्नरेबिलिटी की कगार पे हैं। मतलब कुल मिला के जो श्रीलंका की सिचुएशन है वो अच्छी तो नहीं है। श्रीलंका का रुपी लगातार डेप्रिशिएट हो रहा है, फॉरेन एक्सचेंज उनके पास है नहीं कि वो इंपोर्ट कर सकें। वो बेसिक एसेंशियल जैसे कि फूड और मेडिसिन भी इंपोर्ट नहीं कर पा रहे हैं अच्छे से। कॉन्सिक्वेंस ये है कि स्टेपल फूड के आइटम्स बहुत तेजी से बढ़ गए हैं, जैसे कि राइस और ब्रेड और दाल। इनमें 50% तक का इन्फ्लेशन देखा गया है पिछले छह महीनों में। अब करें क्या, भारत क्या कर सकता है? भारत श्रीलंका का हमेशा से एक अच्छा पार्टनर रहा है। राइटर कहते हैं कि भारत कुछ ऐसे इनिशिएटिव्स लें जिससे श्रीलंका की इकोनॉमी को फायदा हो और वो डिग्निफाइड हो, सम्मानजनक हो उनके लिए। वो क्या सजेशन देते हैं? वो ये कहते हैं कि भारत ने अभी तक 3.5 बिलियन का असिस्टेंस दिया है श्रीलंका को, ताकि उनका इकोनॉमिक कैटास्ट्रॉफ कंट्रोल हो सके और वहां की गवर्नमेंट जो अच्छी तरीके से काम नहीं कर पाई है, मिसमैनेजमेंट रहा है, करप्शन रहा है, उससे जो उनकी इकोनॉमी प्रभावित हुई है उसमें थोड़ी राहत मिल जाए।
श्रीलंका को तमिलनाडु की सरकार से भी फ़ूड एड मिला है। हालाँकि उसमें भी क्वेश्चन आता है कि क्या वो सभी लोगों तक इक्वली पहुँच पाएगा। मीनवाइल हमें कुछ और थॉटफुल असिस्टेंस देना होगा श्रीलंका को, ये राइटर कहते हैं। स्पेशली उन लोगों को जो बहुत ज़्यादा गरीब है, जो लेफ़्ट आउट है। कुछ लोगों को यह भी लगता है कि आईएमएफ से मदद मिल रही है श्रीलंका को। तो आईएमएफ जब मदद देगा तो सरकार से कहेगा कि आप ज़्यादा खर्चा मत करिए, आप बहुत ज़्यादा एक्सपेंडिचर मत करिए। अब सरकार अगर एक्सपेंडिचर नहीं करेगी तो गरीबों तक तो पैसा जाएगा नहीं, तो लोग इस बात को लेकर भी बहुत कंसर्न है। इस कॉन्टेक्स्ट में इंडिया की सरकार और तमिलनाडु की जो गवर्नमेंट है, उन्हें इस प्रकार के जो मॉनेटरी रिलीफ्स होते हैं उनके आगे जाना होगा। क्या कर सकती है सरकार? अब देखिए, थोड़े से आपको रेडिकल लगेंगे इनके व्यूज। ये कहते हैं कि भारत को वहाँ पर एक एम्प्लॉयमेंट गारंटी स्कीम के लिए श्रीलंका की सरकार को असिस्ट करना चाहिए, जैसे भारत में मनरेगा है, जिससे लोगों को एक गारंटीड जॉब मिल जाए। राइटर बताते हैं कि सोशल सिक्योरिटी नेट भी वहाँ बहुत अच्छा नहीं है, या तो इनएडिक्वेट है या इनफेक्टिव है। वहाँ पे भारत जैसा कोई strong public distribution system PDS नहीं है। देखिए, स्ट्रॉन्ग पीडीएस हमेशा देश को बचाता है। जब कोविड आया तो पीडीएस ने लोगों की बेसिक नीड को पूरा किया, लेकिन श्रीलंका में ऐसा कोई स्ट्रेंथेंड पीडीएस सिस्टम तो है नहीं। राइटर कहते हैं जो वर्क गारंटी स्कीम होगी उसमें यह कहा जा सकता है कि श्रीलंका के हर व्यक्ति को 100 से 120 दिनों का काम दिया जाएगा, इससे उन्हें रिलीफ मिलेगा। और अगर काम ना दिया जाए तो फिर कॉम्पनसेशन दिया जाए। कॉम्पनसेशन में ये बोलते हैं कि जो कॉम्पनसेशन दिया जाए वो 17 परसेंट सेवेंटी परसेंट इन काइंड हो, मतलब 70 परसेंट आप अनाज के रूप में दीजिए, जिसमें दाल, वीट, गेहूँ आप ये दे सकते हो, या केरोसिन, या लोकली वो फ़ूड जो अवेलेबल ना हो, और बाकी 30 परसेंट आप इन कैश दे दो। जो फ़ूड कंपोनेंट है जिसमें कंबाइन किया जा रहा है कैश को, इससे वहाँ के लोगों को इन्फ्लेशन से लड़ने में मदद मिलेगी, उन्हें इमोशनल, फ़िज़िकल और न्यूट्रिशनल सपोर्ट भी मिल जाएगा। उन्हें ऐसा लगेगा कि वो काम कर रहे हैं, उसके बदले में उन्हें पैसे मिल रहे हैं। वही बात जो वो शुरू में लेके कंसर्न थे कि डिग्निफाइड होनी चाहिए आपकी मदद। और जो आप मनरेगा जैसे जो आपका वर्क है उसमें जो आप करवा रहे हो वो एग्रीकल्चर इंफ्रा को मज़बूत करने के लिए काम करवाओ, जैसे एम्बार्कमेंट रिपेयर करवाओ, चैनल्स एंड ड्रेनेज को सही करवाओ, जिससे कि उनका एग्रीकल्चर भी थोड़ा बेटर हो जाए। यूनाइटेड नेशंस ने एस्टिमेट किया कि वहाँ पे 50 लाख लोग ऐसे हैं, उनमें से लगभग 20 परसेंट श्रीलंका के बहुत ही गरीब लोग हैं, जो सबसे ये 50 लाख की जो पॉपुलेशन है वो लगभग 20 परसेंट हो जाएगी, जो हाईएस्ट रिस्क में है। इंडिया को चाहिए कि वो इस ग्रुप को टारगेट करे। 10 लाख फैमिलीज़ तक इंडिया अपनी रीच मेंटेन करे, जो अप्रॉक्सीमेटली 15 परसेंट होगा। इन हाउस होल्ड को अगर मदद दे दी गई तो ये जो डिमांड है फ़ूड की उसको रिड्यूस करेंगे, और जो फंड्स हैं उन्हें और स्पेसिफिक पर्पज से भी इस्तेमाल किया जा सकता है। छोटे किसानों को स्मॉल क्रेडिट्स दिए जाएँ, एक्सपर्टीज को शेयर किया जाए ताकि उनका एग्रीकल्चर थोड़ा बेटर हो जाए। फर्दर क्राइसिस को रिजॉल्व करने के लिए सरकार को डोमेस्टिक फ़ूड प्रोडक्शन को भी बढ़वाना होगा। मतलब चाइना में फ़ूड प्रोडक्शन अच्छा हो, वो कितना इंपोर्ट कर पाएँगे? एग्रीकल्चर प्रोडक्शन 50 परसेंट तक गिर गया है क्योंकि 2021 में वहाँ की सरकार ने केमिकल फर्टिलाइजर्स को बैन कर दिया। इंडिया को चाहिए कि वो क्रेडिट फैसिलिटी प्रोवाइड करवाएँ। इनफैक्ट इंडिया ने प्रोवाइड करवाई है कि वो फर्टिलाइजर को इंपोर्ट कर सकते हैं ताकि वहाँ पे कम से कम एक बार कल्टीवेशन फिर से अच्छा हो जाए।
यहाँ पे जो छोटे फार्मर्स हैं, उनको री इंगेज करना होगा कि वो कल्टीवेशन को मैक्सिमाइज कर सकें। सरकार चाहे तो इंश्योरेंस स्कीम में भी मदद दे सकती है, ताकि जो कल्टीवेशन किया जा रहा है उसके खराब हो जाने का खतरा ना रहे। भारत ने 3.5 बिलियन का अभी तक सपोर्ट दिया है। तमिलनाडु की सरकार ने 4500 मीट्रिक टन अभी वो प्लान कर रहे हैं कि वो राइस भेजेंगे और अदर रिलीफ मटेरियल भेजेंगे। लेकिन जो फ़ूड रिलीफ है, ये केवल हार्डशिप्स को सॉफ्टन करेगा। राइटर तो और आगे बढ़ के कहते हैं कि इंडिया का जो हाउसिंग प्रोग्राम है, उसने इंडिया के नॉर्थ ईस्टर्न रीजन को बहुत बेटर कर दिया, जहाँ पे पचास हज़ार घर बनाए गए पाँच सालों में। ऐसा ही कोई इंटरवेंशन श्रीलंका में भी हो सकता है, जिससे वहाँ के लोग डिग्निटी फील करेंगे और उनकी इकॉनमी धीमे धीमे रिवाइव कर जाएगी। और जो एम्प्लॉयमेंट गारंटी प्रोग्राम होगा, उससे उनके लोगों को थोड़ा रोज़गार मिल जाएगा, प्रोडक्शन सपोर्ट जो हम उनके एग्रीकल्चर में दे पाएँगे, इससे इंडिया की गुडविल बढ़ेगी और इस प्रकार का इंटरवेंशन भारत के भी हित में होगा। तो बहुत ही अच्छे सजेशन इनके द्वारा दिए गए हैं, but it's like overhauling Sri Lanka's economy by India. Steps थोड़े रेडिकल हैं, ये बिल्कुल वैसे ही होगा जैसे श्रीलंका की इकोनॉमी को इंडिया रन कर रही है। कोई भी देश किसी अन्य देश में इतना ज़्यादा इंगेज नहीं होना चाहता, कम से कम इतने माइक्रो लेवल पे तो इंगेज नहीं होना चाहता, फिर भी राइटर ने एक अच्छा एनालिसिस किया है। आगे बढ़ते हैं, जो कि नेक्स्ट आर्टिकल हमारा ट्यूबरकुलोसिस के ऊपर है, the way to control tuberculosis. GS paper two के इस पार्ट से आप इसको कनेक्ट कर सकते हो। ये आर्टिकल बहुत ही वेल अरेंज्ड है। सबसे पहले हम टीबी के बारे में फंडामेंटल्स जानते हैं। ट्यूबरकुलोसिस कॉज होता है माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस के द्वारा। एक प्रकार का बैक्टीरिया है जो कि माइकोबैक्टीरियाई फैमिली से बिलोंग करता है, जिसमें लगभग 200 मेंबर्स होते हैं। कुछ जो माइकोबैक्टीरिया हैं वो टीबी और कुछ लेप्रोसी को कॉज करते हैं, जिसे आप कुष्ठ रोग कहते हैं। कुछ ह्यूमंस में कॉज करते हैं, कुछ बाकी अन्य एनिमल्स में कॉज करते हैं। ह्यूमंस में जो टीबी है वो मेनली हमारी लंग्स को प्रभावित करता है, जिसे पल्मोनरी टीबी कहा जाता है, और कुछ अन्य ऑर्गन्स को भी प्रभावित करता है जिसे एक्स्ट्रा पल्मोनरी टीबी कहा जाता है। मतलब दो तरीके के टीबी हो गए, एक पल्मोनरी और दूसरा एक्स्ट्रा पल्मोनरी। पल्मोनरी वो जो लंग्स को प्रभावित करता है, एक्स्ट्रा पल्मोनरी वो जो किसी अन्य बॉडी पार्ट को प्रभावित करता है। ये काफी पुरानी बीमारी है। आज से लगभग तीन हजार, मतलब आज से लगभग पांच हजार साल पहले थ्री थाउजेंड बीसी में इजिप्ट में भी इसे रिकॉर्ड किया गया है। अच्छी बात यह है कि ये ट्रीटेबल और क्यूरेबल डिसीज है, इसका इलाज संभव है। टीबी एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैल सकता है, कफ, स्नीच, स्पिट, थूक या किसी अन्य बॉडली फ्लूइड के माध्यम से, या जर्म्स एयर में भी ट्रेवल कर सकते हैं। सिम्टम्स में कफ, खून आना, चेस्ट में पेन होना, वीकनेस, वेट का गिर जाना, फीवर और नाइट स्वीट, ये सब इसके सिम्टम्स हैं। आर्टिकल पे चलते हैं। ट्यूबरकुलोसिस एंडेमिक डिसीज में बहुत ही खतरनाक बीमारी है। दुनिया भर में ये 1.5 मिलियन लोगों को हर साल मार देती है। एडल्ट्स को ये उनके सबसे प्रोडक्टिव सालों में प्रभावित करती है, जिससे उनकी फैमिली पूरी तरीके से एक प्रकार से पॉवर्टी में चली जाती है अगर वो सोल अर्नर हुए तो।
इंडिया में, इंडिया को in general TB capital of the world कहा जाता है। यहाँ पे टीबी के बहुत सारे केसेस आते हैं, लगभग 1400 लोग हर दिन टीबी से मरते हैं। ये डेटा भी बहुत क्रेडिबल नहीं है, कोई ऐसा मैकेनिज्म नहीं है कि हम एग्जैक्ट डेटा अटेन कर सकें, एक रफ एस्टिमेट है। 1950-60 के दशक में इंडिया ग्लोबल लीडर था रिसर्च में, एपिडेमियोलॉजी में, ट्रांसमिशन में, या जो घरों में ट्रीटमेंट किया जाता है टीबी उसमें। इंडिया ने टीबी कंट्रोल प्रोग्राम लॉन्च किया उन्नीस सौ बासठ में। यह डिस्ट्रिक्ट बेस्ड प्रोग्राम था, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप पे ये वर्क कर रहा था। हालाँकि जब हमने इस प्रोग्राम को स्केल करने की कोशिश की तो ये अच्छे से वर्क नहीं कर पाया और ये मोरलेस अनसक्सेसफुल हो गया। उसके बाद WHO ने कहा कि हम आपको कुछ बताते हैं, हम जो बता रहे हैं वो करिए। हमने कहा बताइए। तो उन्होंने revised national TB control programme हमारे लिए दे दिया, जिसे आप शॉर्ट में आरएनटीसीपी बोल सकते हो। WHO के जो एक्सपर्ट्स हैं उन्होंने इस चीज के डिफरेंस को नहीं मेजर किया कि गरीब कंट्रीज के लिए मेजर्स अलग होते हैं, रिच कंट्रीज के लिए अलग होते हैं। उन्होंने एक थ्योरेटिकली प्रोग्राम प्लान कर लिया आरएनटीसीपी का, वो इंडिया को रिकमेंड कर दिया, बोले ये ले लो। हमने उस पर काफी काम किया। टीबी में कुछ खास फायदा उससे नहीं हुआ है, कंट्रोल तो हुआ है लेकिन बहुत नहीं। 2018 तक हमने ये रियलाइज किया कि जो प्लान्स हम अभी इंप्लीमेंट कर रहे हैं उसके रिजल्ट्स तो अभी भी इल्यूसिव हैं, हमें कुछ खास मिलने वाला है नहीं। बड़ा अच्छा सा फ्रेज इस्तेमाल किया गया है, India realise that light at the end of the tunnel was still elusive. इस प्रकार की लाइंस आप मीन्स और ऐसे में इस्तेमाल कर सकते हो कि टनल के एंड में जो लाइट है वो अभी भी इल्यूसिव है। इसका मतलब ये है कि जो एंड रिजल्ट है वो अभी भी साफ साफ दिख नहीं रहा है। तो इंडिया ने कहा कि अब हमें कुछ और तो करना पड़ेगा। अब आरएनटीसीपी में तीन खामियाँ हैं। पहली खामी तो ये है कि इसे पूरी तरीके से सरकार फंड करती है, हैविली फंड किया जाता है सरकार के द्वारा, लेकिन इसे मॉनिटर करने का कोई प्रिस्क्राइब्ड मेथड हमारे पास नहीं है। वहीं आप देखिए जो इंडिया का नेशनल एड्स कंट्रोल प्रोग्राम है उसे इंडिया अच्छे से मॉनिटर कर लेता है। इंडिया के पास इसके लिए एक ये जो Indian council of medical research है उसके द्वारा managed AIDS control task force है, और हमारे पास एक यूनिक मेथड है मॉनिटरिंग का जिसे कहा जाता है सेंटिनल सर्वेलांस। सेंटिनल सर्वेलांस क्या होता है? सेंटिनल सर्वेलांस एक ऐसा मैकेनिज्म है किसी भी डिसीज को मॉनिटर करने का जिसमें हम वॉलंटरी नेटवर्क का इस्तेमाल करते हैं, doctors, laboratory and public health departments के, जिसके माध्यम से हम कंपेयर करते हैं कि जो असेसमेंट है वो कैसा है हमारा पहले की तुलना में। तो जो सेंटिनल सर्वेलांस है उसके माध्यम से हम एड्स को बहुत अच्छे से मॉनिटर कर लेते हैं, लेकिन ऐसा कोई मैकेनिज्म हमारे पास आरएनटीसीपी के लिए WHO ने ऐसा कुछ रिकमेंड हमें किया नहीं है। ये जो हमारा सेंटिनल सर्वेलांस है इसके माध्यम से हम एड्स के डेटा को कलेक्ट करके 1986 से कंपेयर भी कर लेते हैं। WHO के एक्सपर्ट्स ने तो ये तक कहा कि आपका ये मैकेनिज्म खराब है, आप इसको फॉलो मत करो, ये अच्छा नहीं है, अच्छा डेटा नहीं देता। लेकिन उस समय के डॉक्टर श्री राम पी त्रिपाठी जी थे, उन्होंने बड़े प्यार से कहा कि नहीं, आपको कुछ नहीं समझ में आता, हमारा सब बढ़िया चल रहा है, आप इंटरवीन यहाँ मत करो, आपने ये टीबी हमारा पकड़ा हुआ है, आप इसी को देख लो, एड्स हम देख लेंगे।
इंडिया ने अभी हाल में WHO को कन्फर्म किया जब उन्होंने कोविड 19 के डेथ का डेटा डेटा दिया भारत को कि आपके यहाँ ज़्यादा लोगों की मौत हुई है। ये अच्छी बात है कि WHO के अगेंस्ट में इंडिया स्टैंड ले पाता है, ये अच्छे साइंस है। लेकिन फिर भी जो उनकी इनिशिएटिव्स हैं, हमें उन पर संज्ञान तो लेना होगा। दूसरी खामी जो WHO के रिकमेंडेड प्रोग्राम में है, वो ये है कि ये केवल पल्मोनरी टीबी डिसीज पे फोकस करते हैं, जो लंग्स को प्रभावित करती है। उनका ये कहना है कि केवल हम पल्मोनरी टीबी पेशेंट्स को अगर कंट्रोल कर लेंगे तो बात बन जाएगी। इसे वो सोर्स रिडक्शन कहते हैं। सोर्स रिडक्शन का क्या मतलब होता है? वो व्यक्ति जिसको टीबी हुआ और उससे किसी अन्य व्यक्ति को फैल सकता है, आप उसका पहले डायग्नोसिस कर लो और उसको ट्रीट कर लो ताकि वो अन्य लोगों में ना फैले। इसे सोर्स रिडक्शन कहा जाता है। लेकिन वो ये नहीं समझते कि सोर्स रिडक्शन इंडिया में वर्क नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि इंडिया में बहुत सारे एडल्ट्स ऐसे होते हैं जिनको टीबी इंफेक्शन होता है, लेकिन वो डॉर्मेंट कंडीशन में होता है, जिसे लैटेंट टीबी कहा जाता है। ये पूरी लाइफ उनके साथ रहता है। कुछ लोगों में सिचुएशन खराब हो जाती है तो वो रीएक्टिवेट हो जाता है। सिचुएशन खराब होने के रीजन क्या हो सकते हैं? एचआईवी इंफेक्शन हो जाए, diabetes, under nutrition, lung damage, pollution की वजह से, टोबैको स्मोकिंग, इम्यून फ़ंक्शंस का गिर जाना, इसके बाद ये टीबी रिएक्टिवेट हो जाता है। तो एक्चुअली में यहाँ पे ये जो सोर्स रिडक्शन है ये वर्क करेगा नहीं, हमें इन सिचुएशंस पे फोकस करना पड़ेगा, तब जाके हम इस प्रकार की टीबी को कंट्रोल कर पाएँगे। लेकिन WHO का अपना अलग ही प्लान है। तीसरा है कि जो आरएनटीसीपी है वो लोगों को शामिल नहीं कर पाया, पब्लिक पार्टिसिपेशन नहीं ले पाया। इंडिया के एड्स कंट्रोल प्रोग्राम ने ये अच्छे से किया, रेड रिबन क्लब्स बनाए गए स्कूल में जो इसकी लिगेसी है, लोगों को अवेयर करके इस संबंध में जो स्टिग्मा था, हेल्प थी, उसको और बेटर किया गया। ग्रेजुअली ये रियलाइज हो गया WHO को भी कि वो टीबी कंट्रोल कर नहीं पा रहे हैं। तो उन्होंने 2014 में एक नया असेसमेंट दिया। उन्होंने वर्ल्ड हेल्थ असेंबली में एक रेजोल्यूशन लिया कि वो 2035 तक टीबी को खत्म कर देंगे, एलिमिनेट कर देंगे। भारत ने भी कुछ इफेक्टिव स्ट्रेटजीज को संज्ञान में लिया और हमने भी टारगेट बनाया कि 2018 में कि हम 2025 तक अपने यहाँ टीबी को एलिमिनेट कर देंगे। लेकिन समझने वाली बात यह है कि जब आप किसी भी बीमारी को खत्म करने जा रहे हैं, किसी माइक्रोब्स के ऊपर मास्टरी कर रहे हैं, तो आपको दो चीजों पे फोकस करना पड़ेगा, कंट्रोल एंड एलिमिनेशन, तब बात बनेगी। अभी हम एलिमिनेशन की बात करते हैं, लेकिन हमारा कंट्रोल वाला एस्पेक्ट अभी स्ट्रांग नहीं है। कंट्रोल का क्या मतलब होता है? कंट्रोल का मतलब ये होता है कि आप डिसीज के बर्डन को रिड्यूस करो स्पेसिफिक इंटरवेंशन से। आप ये डिसाइड करो कि हाँ, सन 2000 में जो टीबी का लेवल था हम उसके नीचे जाएँगे और ये काम हम पांच सालों के भीतर करेंगे, मतलब प्री डिटरमाइंड लेवल और प्री स्टेटेड टाइम पीरियड के भीतर। अब यहाँ पे एविडेंस ये भी दिखाना चाहिए कि ये आपने जो इंटरवेंशन किया है उससे कंट्रोल हो रहा है, किसी सेकुलर ट्रेंड से कंट्रोल नहीं हो रहा है। सेकुलर ट्रेंड का क्या मतलब होता है? सेकुलर ट्रेंड का मतलब ये होता है कि कुछ चीजें धीमे धीमे इंप्रूव हो जाती हैं, जैसे लोगों के पास अच्छे घर होंगे, न्यूट्रिशन होगा, एजुकेशन होगी, इनकम होगी, तो बीमारियाँ अपने आप गिर जाएँगी। आपने कुछ नहीं किया है तब भी गिर जाएँगी। इसे सेकुलर ट्रेंड कहा जाता है। तो बीमारी जो कम हो रही है वो सेकुलर ट्रेंड की वजह से ना हो, बल्कि आपके इंटरवेंशन की वजह से हो, तब उसे कंट्रोल माना जाएगा। ग्लोबली सेकुलर ट्रेंड की वजह से ही केवल टीबी में लगभग एक परसेंट से 1.5 परसेंट की गिरावट आती है। ये नॉर्मल है, ये आएगी ही आएगी, आप कुछ करो या ना करो, तो वो कंट्रोल नहीं माना जाएगा। कंट्रोल तो तब माना जाएगा ना जब आपके इंटरवेंशन से टीबी में कमी आए, तब मामला आता है एलिमिनेशन का। एलिमिनेशन का मतलब आता है कि केसेस के फ्रिक्वेंसी को आप जीरो कर दो।
हमारे यहाँ लैटिन टीबी के बहुत सारे बैकलॉग्स हैं। आप टीबी को एलिमिनेट कर ही नहीं पाओगे क्योंकि आप डिटेक्ट ही नहीं कर पाओगे। इसके लिए जरूरी है कि हम एलिमिनेट करने की बजाय कंट्रोल करने पे फोकस करें। 200 केसेस पर लाख आते हैं इंडिया में, हमें इसे 50 पर लाख करना होगा with proper documentation to measure. तब हम प्राइम मिनिस्टर का जो विजन है उसके साथ जस्टिस कर पाएंगे। हमारे पास ट्रेंड स्टेट और डिस्ट्रिक्ट टीबी ऑफिसर्स हैं जो ये काम अच्छे से कर सकते हैं। हमारे पास एक बढ़िया नेटवर्क है टीबी क्लिनिक्स का और फील्ड वर्कर्स की पूरी कम्युनिटी है। अगर हम इस पे काम करें तो धीमे धीमे हम टीबी को कंट्रोल कर ले जाएंगे और उसके बाद अगला कदम आएगा जब हम टीबी को एलिमिनेट कर पाएंगे। तो बहुत ही वेल स्ट्रक्चर्ड आर्टिकल था ये जो हमने डिस्कस किया। उम्मीद करते हैं ये पूरा सेशन आपको समझ में आया होगा। पीडीएफ आपको ओनली ias के टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, आप वहां से जाके इस पीडीएफ को डाउनलोड करके रिवाइज कर सकते हैं। That's all for now, thank you very much.